हेलो स्टूडेंट, तो कैसे हो आप सभी लोग। तो स्वागत है सभी लोगों का डेरिवेशन सीरीज के अंदर। और इस धमाकेदार सीरीज में हम लोग क्या करने वाले हैं बेटा, इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ डेरिवेशन जो हमारी सीरीज है उसमें मैं आज आपको Hemispherical शेल का सेंटर ऑफ मास कैलकुलेशन सिखाने वाला हूँ। तो मैं बताया था आपको कि बहुत प्यारी सी सीरीज है, इसमें अलग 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 प्रकार के डेरिवेशंस कराए जाएंगे, है ना। बहुत क्रिएटिव क्रिएटिव सी चीज़ें यहाँ पे आती रहती है। सो आज हम करने वाले हैं calculation of centre of mass of hemispherical shell, hemispherical shell. ओहो, calculation of centre of mass of hemispherical shell, ठीक है। तो Hemispherical शेल में कैसे बात करेंगे बेटा, जैसे मान लीजिए कि भैया मैं सबसे पहले यहाँ शेल बनाता हूँ, ओके, एंड उसको मैं कुछ इस प्रकार से बनाया हूँ। एंड यहाँ पे अभी क्या हो रहा है ना, अगर मैं ध्यान से देखूँ तो यहाँ पे एक्चुअली हो क्या रहा है, यहाँ पे थीटा पे जाके बेसिकली अब मुझे एलिमेंट चूज करना है। मैं हमेशा बताया कि जब भी सेंटर ऑफ मास निकालना हो तो हमें क्या करना पड़ता है बेटा, हम लोगों को एलिमेंट चूज करना पड़ता है। सो बेसिकली एलिमेंट चूज करके जैसे मान लीजिए मुझे वाई सी एम निकालना है, तो मैं क्या करूंगा उस केस में Y D M divided by D M, मुझे यही करना पड़ता है। और मैंने आपको लास्ट लेक्चर में समझाया भी था, इसी के लास्ट वीडियो में समझाया भी था कि जो y होता है, y is the y coordinate of, uh, center of mass of the element we have choose. Okay, तो जो भी हमने एलिमेंट चूज किया है उसके सेंटर ऑफ मास का y कोऑर्डिनेट क्या है मेरा, यहाँ पे y आएगा। So Y C M will be equal to Y D M by D M. Getting my point? So आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अब आगे हम बात करते हैं कि भैया हमने एलिमेंट कैसे चूज करा है। तो चलो एलिमेंट चूज करते हैं यहाँ फटाफट से। देखो थीटा पे जाके हमने डी थीटा की एक लाइन काटी, देखो, और इसको लिख दिया डी थीटा, और यहीं से मैंने क्या करा, एक सर्कल काट लिया। और बेसिकली मैंने क्या करा है, यहाँ से थीटा पे गए ऐसे झुक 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 झुक, उसके बाद पूरा घूम गए ऐसे ऐसे कर करके। आ रही मेरी बात समझो बेटा, ऐसे काट के ऐसे पूरा घूम गए। तो थीटा पे जाके मैंने डी थीटा का एक एलिमेंट काटा और उसके बाद मैंने यहाँ पे एक इस प्रकार से इसको ले लिया है। ओके, तो थीटा पे जाके इस तरह से एलिमेंट काटा है और पूरा एक रिंग ले ली है एक तरह से। अब ये रिंग जो एलिमेंट होगा इसका हमको क्या निकालना है, इसका निकालना है हमको डीएम, छोटा सा मास डीएम। सो बेसिकली डीएम की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी यहाँ पे बेटा, यहाँ पे टोटल मास कितना था इसका, एम था, टोटल रेडियस कितना था, आर था। सो सरफेस एरिया डेंसिटी कितनी हो जाएगी, सिग्मा, तो वो हो जाएगी sir total mass divided by total area, which is what, which is pi two pi R square. क्योंकि अगर पूरा सर्कल स्फीयर होता तो four pi R square area होता, लेकिन आधा है तो टू पाई आर स्क्वायर होगा। तो sigma will be M by two pi R square. So what I will do is D M will be equal to, D M क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे इसका पूरा रेडियस जो हो जाएगा, भाई ये मेरे पास में आर है, ये आर कोस थीटा है, सो इधर कितना आएगा, ये आएगा आर कोस थीटा, ठीक है। ये आर होगा तो नीचे आएगा आर कोस थीटा। अब आर कोस थीटा का मुझे कितना लिखूँगा मैं यहाँ पे, two pi r cos theta. भाई अगर ये आर है और ये थीटा है तो कितना हो जाएगा एंगल हमारे पास में, नीचे वाले, अ, डिस्टेंस जो जाएगी टू आर कोस थीटा हो जाएगी रेडियस, और two pi r cos theta is the total length multiply by r d theta is the width of the element. तो उसको मैं आर डी थीटा से मल्टीप्लाई कर दूँगा, इससे मुझे मिलेगा छोटा सा एरिया, उसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा सिग्मा से, तो यहाँ मेरे दिमाग का हो जाएगा पूरी तरह से दही। सही बात है कि नहीं है? तो इसको मैं क्या करूँगा, फिर यहाँ वैल्यूज पुट करूँगा और two pi r into r, तो बेटा ये बन जाएगा two pi r square into cos theta d theta into sigma. तो सिग्मा की वैल्यू किसके बराबर है, m by two pi r square into आएगा cos theta into d theta, cos theta into d theta. So भैया यहाँ से इसको इससे उड़ा दिया तो बचेगा कितना, m into cos theta into d theta. ये मेरा हो जाएगा कितना, डीएम हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा, डीएम। सो डीएम की वैल्यू जाएगी m cos theta into d theta. अब इसको वैल्यूज में पुट करते हैं, तो let's find, uh, put in the values. So Y C M की जो वैल्यू आएगी ना वो कितनी आएगी, पहले वाई रखेंगे। So what is y, y is y coordinate of center of mass of the element we have chosen. So कौन सा एलिमेंट चूज किया हमने, रिंग चूज किया है। उसकी टोटल हाइट कितनी हो जाएगी बेटा, टोटल हाइट हो जाएगी सर जी, टोटल हाइट हो जाएगी सर जी ये वाली हाइट। इसका मतलब इस सेंटर से कितना ऊपर था, ये था आर साइन थीटा। कितना था, r sine theta. So basically यहाँ पे आप क्या वैल्यू पुट कीजिए, r sine theta into D M. So D M किसके बराबर आ रहा है यहाँ पे बेटा, m cos theta into d theta. Getting my point, divided by m. So यहाँ से एम से एम उड़ जाएगा, इसका इंटीग्रेट करना है हम लोगों को, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके। अब एंगल कितना आ रहा है, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट खेल इस बात का है कि ये एंगल जीरो से पाई नहीं होगा, जीरो से पाई बाय टू होगा। अबे जब हम ऊपर जाते हैं ना, जब थोड़ा सा ऊपर जाते हैं ऐसे, तो पूरा एरिया कवर करते हैं, फिर थोड़ा और ऊपर गए तो हम पूरा मतलब पूरा 360 डिग्री कवर करते हैं, फिर थोड़ा सा और ऊपर गए तो पूरा 360 डिग्री कवर करेंगे, तो हमारा पूरा Hemispherical शेल जो है वो सिर्फ जीरो से पाई बाई टू में ही कवर हो जाएगा। तो बेसिकली मेरे पास क्या बचेगा यहाँ, मेरे पास बचेगा सिर्फ क्या, r sine theta into cos theta into d theta. So बेटा आर को तो तुम आर रहने दीजिए, sine theta into cos theta क्या होता है बेटा, उसको डिवाइड कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए टू से, तो क्या बन जाएगा r by two sine two theta.
into d theta, integrate from zero to pi by two. अबे समझ में आया ना? तो इसको मुझे इंटीग्रेट करना है। What is sine theta into d theta? Sine theta क्या होता है? Sine two theta, sorry sine two theta into d theta, उसका इंटीग्रेशन करना है। तो कितना आता है साइन का? साइन का सब आता है माइनस कोस और डिवाइडेड बाय नीचे आएगा टू हो, और वैल्यूज पुट करेंगे कहाँ से कहाँ तक, जीरो से लेके पाई बाय टू तक, ठीक है। तो यहाँ पे जब वैल्यू पुट करते हैं तो कितना आता है बेटा, मैं इधर लिख देता हूँ, थोड़ी जगह की थोड़ी सी कमी है, सो एक काम करता हूँ मैं यहाँ लिख देता हूँ। यहाँ कितना आएगा r by two and cos two को भी बाहर ले लो तो ये हो जाएगा आर बाय फोर, सॉरी ये सिंपल बोर्ड वाले लोग हैं तो आज तो वैसे ही रहेंगी ना आदत। तो यहाँ वैल्यू पुट करो pi by two, so cos two into pi by two is cos pi, and cos pi की वैल्यू क्या होती है, बेसिकली कोस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, तो ये हो जाएगा मेरा basically plus one minus cos zero की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, कोस जीरो की वैल्यू वन होती है, लेकिन एक और माइनस लगा हुआ है तो बेसिकली कितना बन जाएगा वो। आ, यहाँ पे अगर मैं वैल्यूज पुट करूंगा तो जैसे पहले पहला क्या आएगा मेरा वन सेकेंड, एक काम करता हूँ मैं इसको इस प्रकार से नहीं करता हूँ, इसको इस प्रकार से करता हूँ, वन सेकेंड। यहाँ पे आप आर बाई टू कॉमन ले लीजिए, माइनस कॉमन ले लीजिए, अंदर क्या बचा cos two theta and divide by two, so two common ले लोगे तो यहाँ फोर हो जाएगा। अभी क्या बचा cos two theta, value put करो पाई बाय टू तो कितना आएगा कोस पाई हो जाएगा। थीटा की जगह तुम पाई बाय टू पुट करोगे तो कितना हो जाएगा कोस पाई हो जाएगा, cos pi is minus one, तो माइनस वन डाल दो। फिर माइनस वन करके, माइनस करके मतलब कोस जीरो की वैल्यू वन, सॉरी कोस जीरो की value one, so minus one minus one minus two हो जाएगा बेटा, और इसको सोल्व करने पे ये आएगा r by two. So basically इसका आंसर आर बाय टू आता है इस प्रकार से, स्फेरिकल शेल का, जो एक बहुत ज़बरदस्त लेवल का डेरिवेशन है, आपको ये करना है। उसके बाद मैं इसी वीडियो में बेटा आपको एक और बताऊंगा, आ, ये तो स्फेरिकल शेल की बात हो रही थी, Hemispherical शेल की, अब मैं आपको सॉलिड हेमिस्फीयर कराऊंगा, ठीक है। तो how to calculate centre of mass of hemi solid sphere, उसको मैं कराऊंगा इसी के बाद। ओके, फटाफट नोट डाउन कीजिए, आगे बढ़ते हैं फिर। हाँ जी, सो बहुत मज़ा आ रहा है, यूट्यूब पे पहली बार इस तरह की चीज़ें आपके सामने आ रही है। उसमें हम क्या करने वाले हैं, Hemispherical शेल हो चुका है, अब हम करने वाले हैं solid sphere, hemispherical, solid hemispherical body, solid hemispherical body. Getting my point students? तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सॉलिड Hemisphere की बात करेंगे। सॉलिड Hemisphere में क्या होता है ना, जैसे मान लीजिए कि भाई मैं आपके साथ क्या बोल रहा हूँ, मैंने आपको बोला कि भैया ये एक सॉलिड Hemisphere है, मतलब ये अंदर से भरा हुआ है, ये भरा हुआ है अंदर से ना, तुम लोग भी तो भरे होते हो कई बार अंदर से ना, मैं भी बहुत भरा हुआ हूँ अभी अंदर से। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, आर पे जाके, स्मॉल are पे जाके डी आर का क्या काटूँगा भाई, Hemisphere किससे मिलके बना होता है? Hemisphere बना होता है स्फेरिकल शेल से। आर पे जाके एक शेल लिया, फिर थोड़ा सा ऊपर जाके एक और शेल लिया, फिर थोड़ा सा ऊपर जाके एक और शेल लिया, shell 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 कर करके बहुत जबरदस्त लेवल का हमारे पास क्या होता है, पूरा एक स्फेयर बन जाता है, सॉरी सॉलिड स्फेयर बन जाता है। ओके, एक शेल लिया, फिर उसके ऊपर एक और लगा दिया, उसके ऊपर एक और लगा दिया, फिर उसके ऊपर एक और लगा दिया, उसके ऊपर एक और लगा दिया, पूरा सेट कर दिया भर भर के भर भर के। तो क्या होगा कि उससे पूरा का पूरा हमारा क्या बनेगा, आ, एक स्फेरिकल बॉडी बन जाएगी, Hemispherical. अगेन वही टास्क, इसका डीएम निकालना है। डीएम बोले तो डेंसिटी, इस बार डेंसिटी वॉल्यूमेट्रिक आएगी, तो डेंसिटी कितनी होती है, मास बाय वॉल्यूम। भाई साहब मास कितना है, मास तो है एम दे रखा है, वॉल्यूम कितना है भाई, पूरा होता तो four by three pi r cube होता, ये तो आधा है, तो इसका हो जाएगा two by three pi r cube, two by three pi r cube. Three ऊपर चल जाएगा तो कितना आएगा, three m by two r, two pi r cube. Okay, तो three m by two pi r cube, इसको हम यहां पुट करेंगे तो कितना आएगा, three m by two pi r cube, ये मेरा डीएम हो जाएगा। डीएम क्या होता है बेटा, density multiply by volume. So इस पोर्शन का वॉल्यूम क्या आएगा, इसका आएगा two by three pi, sorry sorry two by three नहीं, two pi r square into d r. Sir ये क्या कर दिया, अब यहां से जब तू यहां जाएगा सबसे पहले तुझे क्या निकालना, तो इस, इस देखो अपने एक शेल माना है, उसको तुम जमीन पे बिछा दोगे, उसका वॉल्यूम क्या आता है, उसका एरिया मल्टीप्लाई उसकी विड्थ, एरिया कितना होता है टू पाई आर स्क्वायर, और विड्थ क्या होगी डी आर, उससे आ गया उसका वॉल्यूम। तो उड़ा दीजिए, जो टू पाई से टू पाई उड़ जाएगा, बचेगा जो आइटम उसको लिख दीजिए। तो three m by r cube into r square into d r. गजब सर गजब, डी एम कर दिया आपने, है ना। तो बेटा बहुत जबरदस्त लेवल की चीजें हैं, इतनी आसानी से नहीं मिलेंगे आपको और कहीं। तो three m by r cube मैंने कर दिया, इसको pi r square d r कर दिया। Getting my point. Now what I have to do is, अब मुझे वाई सी एम निकालना है। तो वाई सी एम बेसिकली क्या होता है, वो होता है Y D M upon D M.
ठीक है। और बेसिकली हमारा y कितना है, y is the y coordinate of centre of mass of the element. तो कौन सा एलिमेंट चूज किया हम लोगों ने, हमने स्फेरिकल शेल किया है जिसका center of mass R by two पर होगा। अबे थोड़ी देर पहले तो निकाला था। इंटू डीएम, डीएम हो जाएगा थ्री एम बटे R cube into R square D R. नीचे आएगा कितना, एम। भाई साहब एम से एम उड़ा दीजिए, बाकी इंटीग्रेट कर दीजिए जीरो से आर तक। सो यहाँ पे आर क्यूब है, ये हो जाएगा ऊपर R cube, three by two common ले लीजिए, आर क्यूब भी कॉमन ले लीजिए। अब आएगा R cube into D R, तो कितना हो जाएगा आर की पावर फोर बाय फोर, जीरो से लेके आर तक। तो कितना आएगा बेटा यहां से three by two R cube into R की पावर फोर बाय फोर। इससे ये काट डालिए तो कितना आएगा three R by eight. This is the solution, getting my point. So बेटा ये है, अ, यूट्यूब पे एक धमाकेदार सी चीज डेरिवेशंस, बहुत सारे कराऊंगा, टेंशन मत ले। बट ये डेरिवेशंस को देख के ये मत समझिएगा कि मैं आपको सिर्फ बोर्ड्स वाले डेरिवेशंस करा रहा हूँ, हालांकि मैं उसके भी कराऊंगा, ऐसा मुझे उससे कोई दुश्मनी नहीं है, बट अभी ये बोर्ड्स वाले नहीं चल रहे हैं। अभी किसके चल रहे हैं, सेंटर ऑफ मास के। इसमें मेरे ख्याल से इसमें बोर्ड का कोई रोल ही नहीं होता है, ठीक है। लेकिन मैं आपको बोर्ड्स के भी कराऊंगा। मैं ट्वेल्थ क्लास के डेरिवेशन स्टार्ट करूंगा बहुत जल्दी। मैंने आपको दो करा दिए हैं, अभी मैं आपको क्या कराने वाला हूँ, अभी मैं आपको, अ, मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी सिखाने वाला हूँ नेक्स्ट लेक्चर से। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, बोर्ड्स में घुसेंगे। Okay, thank you.